तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में मस्रूम के वारे में कुछ रोचत तक्त बताएंगे आपको जिसे सुनकर आप भी हैरान रहे जाएंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि मस्रूम एक कवक है और वह पौधों की तरह नहीं होता है मस्रूम को अपने लिए उर्जा बनाने के लिए सूर्य के प्रकास की ज़रूरत नहीं होती है मस्रूम में लगो 90 प्रसत पानी होता है खाने हों कि मस्रूम की बिभिन्दे परजातियां बिटामिन B, पोटेशियम और तामे जैसे आबस्रिक खनेजों का बड़ा सुरूत होता है मस्रूम में कई महत्वपूर खनेज और बिटामिन्स पाई जाते हैं इनमें बिटामिन B, D, पोटेशियम, कौपर, आइरन, सेलेनियम की पर्याप मात्रा पाई जाती है इसके अलावा मस्रूम में चोलिन नाम का एक खास पोशक तक तो पाई जाता है जो मास्पेशियों की सक्रियता और याददास्त बरकरा रखने में बेहत ज्यादा लाप्रध होता है इसमें एंटी बैक्टिरियल और एंटी मायक्रोबियल गुण होते हैं यह इसकिन संबंदी रोगों से हमारा बचाव करता है मसरूम में फॉलिक एसड और आयरेन की भरपूर मात्रा पाई जाती है इसके सेवन से सरीर में हिुमोगलोमिन की मात्रा लेवल रहती है और बढ़ती है मसरूम में प्रोटीन, बिटामिन B, बिटामिन D, बिटामिन C, कॉपर, पोटेशियम, फासफोरस, सेलेनियम, फाइटो केमिकल्स और एंटी ऑक्सिदेंट जैसे पोसक तत्तु पाई जाते हैं जो सरीर को कई स्वास्ता समस्याओं से बचाने में मदद करते हैं मसरूम का बैग्ञानिक नाम एगरेकस बिस्पोरस है और इससे कुकुरमुत्ता के नाम से भी जाना जाता है तो दोस्तों अगर आप भी मसरूम का सेवन करते हैं तो इसके गोणा अपने वीडियो में जाने अगर आपको पसंद आए वीडियो तो लाइक सेर करना बिलकुल नभूलें मिलते एगली वीडियो में तब तक के लिए जाहिन बदने माद